हेलो एवरीवन, मैं Dr.Sidhartha हूँ। मैं consultant orthopaedic, joint replacement and sports injuries के सर्जन हूँ हैदराबाद से। आज हम ACL tear के बारे में बात करेंगे, ACL surgery कैसे करते हैं इसके बारे में बात करेंगे। तो एसीएल आप सबको पता है, anterior cruciate ligament बोलते हैं, जो जोड़ के अंदर, नी जॉइंट के अंदर रहती है, जो ऊपर की हड्डी और नीचे की हड्डी यानी कि फीमर और टिबिया को कनेक्ट करती है। ये मोस्ट कॉमन इंजरी है एथलीट्स में भी और नॉन एथलीट्स में भी, जो रोड साइड एक्सीडेंट से हो जाता है, गेम्स खेलने के टाइम पे हो जाता है, वॉलीबॉल, क्रिकेट, फुटबॉल, ट्रैकिंग, जब भी घुटना ट्विस्ट हो जाता है तो ये एसीएल को इंजरी होती है। और एसीएल अगर ट्विस्टिंग फोर्स बहुत ज़्यादा है तो कंप्लीट रप्चर यानी कि कंप्लीट टेयर ऑफ एसीएल हम देखते हैं। तो ये जो लिगामेंट जब टूट जाती है ये हील नहीं होती, अपने आप ये दोबारा नहीं जुड़ती। और एसीएल जब कंप्लीटली टूट जाता है इसको सर्जरी करना पड़ता है, जो दूरबीन से किया जाता है, जिसको आर्थ्रोस्कोपिक एसीएल रिकंस्ट्रक्शन कहते हैं। उसमें ये किया जाता है कि भाई एक नया लिगामेंट हम बनाते हैं जो हैमस्ट्रिंग टेंडन से बनती है, जिसका नाम है सेमी टेंडिनोसिस और ग्रेसिलिस। ये दोनों टेंडन से हम एसीएल ग्राफ्ट बनाते हैं और दोनों यानी कि ऊपर की हड्डी और नीचे की हड्डी से छोटे-छोटे बटन से फिक्स कर देते हैं। इसके पहले ओल्डर जनरेशन में स्क्रू का सिस्टम था, जहाँ पे बड़े-बड़े स्क्रूज हम डालते थे और ये एसीएल ग्राफ्ट को हड्डी के साथ फिक्स कर देते थे। लेकिन अभी इतना एडवांस हो गया सर्जरी और टेक्नोलॉजी, हम छोटे-छोटे बटन से एसीएल ग्राफ्ट हम जो बनाते हैं उसको जोड़ के ऊपर की हड्डी और जोड़ के नीचे की हड्डी यानी कि फीमर और टिबिया को फिक्स कर देते हैं। तो इसका नाम है एसीएल रिकंस्ट्रक्शन सर्जरी। कुछ-कुछ पेशेंट्स में एसीएल को रिपेयर कर देते हैं, यानी कि यहाँ टूटा हुआ जो एसीएल लिगामेंट है उसको हड्डी के साथ एंकर डाल के रिपेयर कर देते हैं। इसका नाम है एसीएल रिपेयर। लेकिन हर पेशेंट को एसीएल रिपेयर नहीं ऑफर कर सकते, क्योंकि कुछ ही पैटर्न्स ऑफ टेयर में एसीएल रिपेयर हम करते हैं। लेकिन अगर इंजरी पुरानी है, छह हफ्ता से ज़्यादा पुराना है और क्रॉनिक यानी कि बहुत टाइम से ये नी का प्रॉब्लम चल रहा है, घुटना लचक रहा है और चलने फिरने में कॉन्फिडेंस नहीं है और जल्दी घुटना अनस्टेबल होके पेशेंट गिर जाता है, उसमें हम एसीएल रिकंस्ट्रक्शन की ऑपरेशन एडवाइस करते हैं। ये latest arthroscopic all inside ACL reconstruction कहते हैं, जिसमें स्क्रूज इस्तेमाल नहीं होते हैं और छोटे-छोटे बटन से ये ऑपरेशन किया जाता है। तो ये आर्थ्रोस्कोपिक ACL surgery जो दूरबीन से किया जाता है और छोटे-छोटे कट से किया जाता है और 30-40 मिनट में ये ऑपरेशन खत्म भी हो जाती है। ज़्यादा टाइम इस ऑपरेशन को लगता नहीं है। ये बड़ा सक्सेसफुल ऑपरेशन है एसीएल टेयर्स को एड्रेस करने में और नी को दोबारा स्टेबल बनाने में। Thank you very much for giving me this opportunity.